Hello friends, class twelfth IP के अकॉर्डिंग आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना एक और नया चैप्टर। आज हम लोग बात करेंगे यहाँ पर Chapter नंबर 6 MySQL के बारे में। दोस्तों इस चैप्टर में हम लोग बात करेंगे कि आखिर फंक्शंस क्या होते हैं, फंक्शंस के टाइप क्या होते हैं। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक चैप्टर है, क्योंकि अगर आप पुराने कोई भी क्वेश्चन पेपर देखते हैं लास्ट ईयर्स वाले जो भी हैं, उनमें दोस्तों सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। तो MySQL जो है उसके अंदर बहुत सारे फंक्शंस हो सकते हैं, जैसे कि आप टेक्स्ट बेस्ड फंक्शंस देख सकते हैं, आप यहाँ पर न्यूमेरिक फंक्शंस देख सकते हैं और साथ साथ में आप डेट टाइम वाले फंक्शंस को भी देख सकते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ एक इंट्रोडक्शन देखने वाले हैं कि फंक्शंस आखिर होते क्या हैं, फंक्शंस कितने टाइप के होते हैं, और हम देखेंगे कि यहाँ पर अपने पास एक सिंगल रो फंक्शंस भी होते हैं और कुछ एग्रीगेट फंक्शंस भी होते हैं। तो पहले हम लोग यहाँ बात करेंगे सिंगल रो फंक्शंस को लेकर के, और जो अपना Chapter नंबर 7 है इसमें हम लोग यहाँ बात करेंगे एग्रीगेट फंक्शंस को लेकर के। हालांकि थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको यहाँ पर भी करवा दूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ देखते हैं कि आखिर MySQL के अंदर फंक्शंस होते क्या हैं। आप कोई भी एक फंक्शन यूज करते हो, जैसे MySQL में अगर आप जाके लिखते हैं कि सेलेक्ट और उसके बाद अगर आप जाके लिख देते हैं सेलेक्ट के बाद नाउ और दोस्तों सेमीकोलन लगा के अगर आप एंटर करते हैं तो ये क्या करेगा दोस्तों, सेलेक्ट then now और उसके बाद आप यहाँ पर यूज करते हैं ऐसा एक ब्रैकेट और सेमीकोलन। तो now function क्या करता है, करंट डेट और साथ साथ में टाइम आपको ये रिटर्न कर देता है। इसी तरीके से जैसे now function है, ऐसे बहुत सारे फंक्शंस आपके पास हो सकते हैं। तो कुछ ऐसे फंक्शंस होते हैं जिसके अंदर आपको यहाँ कोई आर्ग्यूमेंट पास नहीं करना होता है, कोई पैरामीटर पास नहीं करना होता है। लेकिन दोस्तों ऐसे बहुत सारे फंक्शंस हो सकते हैं जिसके अंदर आपको यहाँ पर कुछ आर्ग्यूमेंट्स एक या एक से ज़्यादा भी आपको पास करनी पड़ सकती है। तो यहाँ पर हम बात करें कि MySQL में फंक्शंस क्या है। In MySQL a function is stored program, ठीक है, इसका मतलब है कि पहले से ही एक बने हुए प्रोग्राम है, प्री डिफाइंड प्रोग्राम्स हैं जो आप यूज करते हो, that you can pass parameters into and it returns a single value. जैसे ये फंक्शन क्या करेगा, आपको करंट डेट और टाइम दे देगा। ऐसे ही आपके पास में बहुत सारे फंक्शंस हो सकते हैं, जैसे कि एक सील फंक्शन है आपके पास, अगर न्यूमेरिक की हम बात करते हैं, ऐसे ही हमारे पास में डेट का भी एक फंक्शन हो सकता है, जैसे कि कॉन्केटिनेट करना है आपको या अपर में या लोअर में आपको कन्वर्ट करना है। तो बहुत सारे फंक्शंस हैं, हो सकता है कि किसी के अंदर आप यहाँ पर पैरामीटर पास करें और हो सकता है कि नहीं भी करें। लेकिन दोस्तों ये जो फंक्शंस होते हैं ये रिटर्न करते हैं आपको एक वैल्यू, ठीक है। तो अभी हम आगे बहुत सारे फंक्शंस डिस्कस करने वाले हैं। साथ साथ में बात करते हैं कि जो फंक्शंस होते हैं MySQL के अंदर वो फिर से डिवाइड हो जाते हैं दो अलग अलग पार्ट में। इसका मतलब है कि MySQL के फंक्शंस दो अलग अलग टाइप के हो, हो सकते हैं। एक आपके पास होता है जिसको हम लोग कहते हैं बिल्ट इन फंक्शंस। मोस्टली दोस्तों हम लोग बिल्ट इन फंक्शंस को ही यूज करते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो आप अपने खुद के फंक्शंस भी यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मैंने एक फंक्शन बनाया नाउ, आप चाहते हैं अपने नाम से कोई फंक्शंस बनाना, लाइक मैं यहाँ पर एक फंक्शन क्रिएट कर सकता हूँ Scoreshala नाम से, ठीक है। तो MySQL आपको परमिशन देता है कि आप खुद अपने नए फंक्शंस भी बना सकते हो। अगर आप बनाते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, यूजर डिफाइंड फंक्शंस, और जो MySQL ने बना करके दिया है अपन को वो क्या कहलाता है आपके पास, बिल्ट इन फंक्शंस। तो यहाँ पर मैं बस एक बहुत थोड़ा सा आपको बताऊंगा, हालांकि हमारे कोर्स में है ही नहीं यहाँ पर यूजर डिफाइंड फंक्शंस, बट थोड़ा सा मैं बताना चाहता हूं कि MySQL जब आप फंक्शंस पढ़ते हो तो आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि फंक्शंस आपके पास दो अलग-अलग तरीके के होते हैं। कुछ फंक्शंस पहले से अवेलेबल है, that is built in functions हैं, और अगर हम खुद अपने कोई नए यहाँ पर फंक्शंस क्रिएट करते हैं तो उसको हम लोग यूजर डिफाइंड फंक्शंस कहेंगे। पहले हम लोग बात कर लेते हैं बिल्ट इन फंक्शंस को लेकर के, क्योंकि मेन तो यही टॉपिक है, और फिर हम आगे जाकर बात करेंगे यहाँ पर कि किस तरीके से हम अपना फंक्शंस क्रिएट भी कर सकते हैं। दोस्तों MySQL में जो अपन बिल्ट इन फंक्शंस बात कर रहे हैं उसके बारे में कह रहा हूं कि MySQL provides a rich set of built in functions. MySQL आपको बहुत सारे बिल्ट इन फंक्शंस अवेलेबल कराता है that you can use to perform various operation on your data. आप अपने डेटा के ऊपर बहुत सारे अलग-अलग टाइप के ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हैं यूजिंग बिल्ट इन फंक्शंस। अब देखिए जो आपके पास बिल्ट इन फंक्शंस है MySQL के अंदर, ये फिर से दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड हो जाता है। तो मैंने आपसे अभी कहा था कि ये जो आपके पास में फंक्शन है वो फंक्शंस जो है वो आपके पास होते हैं दो टाइप के, एक मैंने कहा था बिल्ट इन और एक मैंने कहा था यूजर डिफाइंड फंक्शंस भी होते हैं। अब देखिए बिल्ट इन फिर से आपके पास दो टाइप के होते हैं, एक है आपके पास सिंगल रो है, ठीक है, और दूसरे को आप बोलते हो मल्टी रो। मल्टी रो को हम लोग आगे जाकर बोलेंगे एग्रीगेट फंक्शंस। तो एक आपके पास होता है दोस्तों सिंगल रो फंक्शंस है और दूसरा है आपके पास एग्रीगेट फंक्शंस। अगर मैं कहता हूं कि सपोज एक फंक्शन है आपके पास जो क्या करता है, एक स्ट्रिंग को अपर केस में कन्वर्ट करता है, तो उसके लिए you case या अपर नाम का फंक्शन आप यूज कर सकते हैं। तो इस फंक्शन में आप जो वैल्यू पास करते हो केवल इस एक रो को ही ये अपर केस में कन्वर्ट करता है, तो उस टाइम पर हम इसको क्या बोलते हैं, सिंगल रो फंक्शंस। लेकिन अगर मैं आपसे बात करता हूं कि मेरे पास यहाँ पर मल्टीपल रो में कुछ डेटा पड़ा है, जैसे कि इसमें सेवन है, इसमें फाइव है, इसमें थ्री है, इसमें टू है। अब इतनी सारी वैल्यूज में मुझे इन सभी का अगर सम करना है या मुझे इसका एक एवरेज निकालना है, मुझे इसके अंदर maximum value minimum value count करना है, तो फिर मैं इन सभी रो के ऊपर काम करूंगा। इसलिए अपन इसको क्या बोलते हैं, एग्रीगेट फंक्शंस या फिर मल्टीपल रो फंक्शंस या मल्टी रो फंक्शंस भी बोल सकते हैं। तो सिंगल रो फंक्शंस क्या है फिर से देखते हैं। Single row functions operate on individual row, एक रो पर ये काम करते हैं and return a single result, और एक सिंगल रिजल्ट भी आपको देता है, ठीक है, पर रो के हिसाब से। These functions can be used in select clause. आपको जो भी फंक्शंस यूज करने हैं आपको लिखना पड़ता है सेलेक्ट, और सेलेक्ट के बाद आप जो भी फंक्शंस लिखते हैं जैसे कि एबीएस है या सील है या फ्लोर है या राउंड है या फिर करंट डेट है, नाउ है, कॉन्केटिनेट है, सब स्ट्रिंग है, लेंथ है, रिप्लेस है, ऐसे दोस्तों बहुत सारे फंक्शंस हैं जो हम यूज करते हैं। तो सपोज मैं लिखना चाह रहा हूं एक फंक्शन है जिसका नाम है नाउ, तो नाउ से पहले मुझे क्या लिखना पड़ेगा, सेलेक्ट। ये ध्यान रखेंगे आप, आपको सेलेक्ट लिखना पड़ेगा। तो यही था, this function can be used in the select clause, where clause और in any other part of SQL statement that deals with individual value. तो यहाँ पर हम लोग जो है सेलेक्ट क्लॉज को यूज कर सकते हैं, साथ साथ में हम वेयर क्लॉज को भी यूज कर सकते हैं, और ऐसे ही जैसे जैसे रिक्वायरमेंट आएगी हम आगे और डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर सिंगल रो फंक्शंस को लेकर के, अब ये सिंगल रो जो फंक्शंस हैं आपके पास, ये दोस्तों ये भी आपके पास और अलग-अलग पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं। तो देखिए मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूं, मैंने आपको क्या कहा है कि यहाँ पर जो आपके पास फंक्शंस हैं, ठीक है, ये फंक्शंस कितने पार्ट के थे, दो, कौन कौन सा है, एक है बिल्ट इन फंक्शन, दूसरा है आपके पास यूजर डिफाइंड फंक्शन। अब ये जो बिल्ट इन फंक्शंस है ये फिर से दो टाइप के बोले, एक मैंने कहा था आपके पास है सिंगल रो और एक मैंने कहा था मल्टी रो है। अब इधर तो हम लोग आगे जाएंगे नहीं, तो हम बात क्या करेंगे बिल्ट इन रो में। बिल्ट इन रो में सिंगल रो भी हम लोग देखेंगे और मल्टीपल रो भी देखेंगे। अब दोस्तों ये जो सिंगल रो है इसमें आप अलग-अलग तरीके के काम कर सकते हो। अगर आपको जरूरत पड़ती है किसी टेक्स्ट को आपको चेंज करना है या उसमें से कुछ वैल्यू अगर आप एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर यूज करते हैं जिसको हम कहते हैं टेक्स्ट फंक्शंस। ठीक है, इसी टाइप से अगर आपको सपोज कोई न्यूमेरिक ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं तो आप कुछ न्यूमेरिक फंक्शंस यूज करेंगे, और ऐसे अगर आपको डेट एंड टाइम से रिलेटेड काम करना है तो आप डेट एंड टाइम फंक्शंस देखते हैं। इसके कुछ एक एग्जाम्पल्स हैं, हालांकि मैं आपको सारे बताऊंगा और इसके अलावा बहुत सारे फंक्शंस भी हैं जो मैंने दो चार एग्जाम्पल में लिखे हैं, लेकिन इसको मैं आपको बहुत सारे फंक्शंस बताऊंगा। पहले मैं आपको यहाँ स्ट्रिंग या टेक्स्ट फंक्शंस बताने वाला हूँ, फिर हम बात करेंगे न्यूमेरिक फंक्शंस और फिर लास्ट में हम जाते हुए बात करेंगे डेट एंड टाइम फंक्शंस को लेकर के। तो दोस्तों मैं आपको फिर से रोक करके एक बार यहाँ बताता हूँ कि मैंने आपसे कहा था फंक्शंस होते हैं दो टाइप के, एक था आपके पास में बिल्ट इन और दूसरा है यूजर डिफाइंड। तो यूजर डिफाइंड को अभी हम लोग थोड़ा डिस्कस करेंगे, लेकिन सिंपल सा एक एग्जांपल बता के खत्म कर देंगे, अपने कोर्स में है ही नहीं तो ये तो है ही नहीं, बट फिर भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। फिर है सिंगल रो, सिंगल रो थोड़ा सा मैंने आपको बता दिया है। देन हम बात करते हैं multiple row. Multiple row chapter number seven अपना कंप्लीट इसी पे डिपेंड करेगा मल्टीपल रो पे, बट एक थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको यहां पर भी करवा देता हूं। ठीक है, तो इस तरीके से अब हम लोग बात कर लेते हैं जो मल्टीपल रो है या फिर एग्रीगेट फंक्शंस है। तो aggregate functions perform calculations on a set of values and return a single value. These functions are commonly used with the group by clause. तो देखिए आप इसको कब यूज करते हैं, एग्रीगेट फंक्शंस को कहाँ यूज करते हैं आप, ग्रुप बाय क्लॉज के साथ। To group row that have the same values in specified column and perform calculation on each group. तो यहाँ पर आप एक कंप्लीट ग्रुप के ऊपर काम करते हैं। जैसे मैं यहाँ पर बात कर रहा था कि आ, मेरे पास ना, मैं सपोज स्कूल में मेरे मतलब मेरा एक कुछ डेटा पड़ा है, लाइक स्कूल का एक एग्जांपल मैं लेके चलता हूँ, तो class tenth, class twelfth, class eleventh से बहुत सारे बच्चे टूर पे जा रहे हैं। तो मैं ये देखना चाहता हूँ कि क्लास टेंथ के जो बच्चे जा रहे हैं उन्होंने टोटल मुझे कितना रुपया दिया है। तो मैं एक फंक्शन यूज करूंगा that is सम, और साथ साथ में क्योंकि मेरे पास टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ सब है, तो मैं ये देखना चाहता हूँ टेंथ से कितना आया, तो उसके लिए मैं यहाँ क्या करूंगा, एक ग्रुप बना करके भी वहां से डेटा को एक्सट्रैक्ट करूंगा। तो इन फंक्शंस को मैं आपको आगे वैसे बताऊंगा जब हम लोग टेबल बना करके काम कर रहे होंगे, बट थोड़ा सा ऐसे ही देख लेते हैं कि ये जो फंक्शंस हैं आपके पास में, इसके कुछ एग्जांपल्स हैं, जैसे सम है, एवरेज है, काउंट है, मैक्स है और मिन है। तो दोस्तों ये वाले जो फंक्शंस हैं ये वापस आप देखेंगे चैप्टर नंबर सेवन में, इन्हीं के बेस पर आपका पूरा चैप्टर होगा। लेकिन अभी हम लोग यहाँ पर जो डिस्कस करेंगे वो कौन सा होगा आपके पास, single row functions. Built in function में हम लोग क्या देख रहे हैं, सिंगल रो फंक्शंस, जिसको एक एक करके मैं बताऊंगा। पहले आपको टेक्स्ट बताता हूं, फिर न्यूमेरिक और फिर डेट। अब देखिए, जैसे मैंने आपको कहा था कि आपके पास जो एग्रीगेट फंक्शंस हैं वो इस तरीके से आपके पास होंगे। एज्यूम कर सकते हैं हमारे पास यहाँ पर एक टेबल है जिसका नाम है एम्प्लॉइज, ठीक है। तो एक टेबल है एम्प्लॉय, इसके अंदर अपने पास डेटा पड़ा है जैसे कि वन टू थ्री फोर फाइव, ये क्या है, एम्प्लॉय आईडी है। ऐसे इनका फर्स्ट नेम है लाइक विनय, अविनाश, भावेश, स्नेहा, वंशिका, और इनकी कोई सैलरी है जैसे ऐसी मैंने लिख दिया फाइव थाउजेंड, सेवन थाउजेंड, या ऐसे ही कुछ वैल्यूज अपने पास पड़ी है। अब ये जो डेटा है, इस डेटा पर अगर मैं कुछ कैलकुलेशंस करना चाहता हूं तो मैं कैसे करूंगा, यहां पर तो एग्रीगेट फंक्शंस को यूज करते हुए, जैसे एक फंक्शन है सम, तो सम फंक्शन क्या काम करता है, वैसे मैं आपको फिर बोल रहा हूं, मैं आगे आपको पूरा बताऊंगा, केवल एक इंट्रोडक्शन है। तो सम फंक्शन क्या काम करता है, returns the sum of a set of value, मतलब ये जो आपके पास वैल्यू है इसका आपको सम निकालना है। सपोज तो आप क्या लिखते हैं, सेलेक्ट, और उसके बाद एक फंक्शन है, फंक्शन का नाम क्या है आपके पास, सम, सम ऑफ सैलरी, यानी कि ये जितनी भी वैल्यूज है five thousand, seven thousand, six thousand, eight thousand, five thousand five hundred है, ये सब आपके पास यहां से सैलरी के ऊपर क्या करेगा, उनको जोड़ देगा, सम करेगा एज टोटल सैलरी। तो ये क्या करेगा, आपके सामने एक रो देगा जिसमें ऊपर लिखा होगा टोटल सैलरी, और साथ में इन सभी को जोड़ने के बाद इन सभी का जो सम है, जो टोटल है, वो ये आपको रिप्रेजेंट करवाएगा कौन, सम फंक्शन। तो सम फंक्शन क्या करता है, returns the sum of a set of values, मतलब मल्टीपल रो के ऊपर काम कर रहा है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग यहाँ पर, एग्रीगेट फंक्शंस। ऐसे ही अगर मैं इनका एक एवरेज देखना चाहता हूं तो मैं यहाँ सम फंक्शन की जगह क्या यूज कर लूंगा, एवीजी। एवीजी क्या करता है, एक एवरेज देता है, select AVG of salary as average salary. तो ये तो है मैसेज, अगर आप नहीं भी लिखोगे तो चलेगा। वहां पर या तो लिखा आएगा एवीजी ऑफ सैलरी, इस एवीजी ऑफ सैलरी की जगह अगर आप लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं एवरेज सैलरी। ठीक है, इसी तरीके से अगर आप काउंट करना चाहते हैं कि इसमें नंबर ऑफ एम्प्लॉयज कितने काम कर रहे हैं तो आप लिख सकते हैं सेलेक्ट और फिर लिख सकते हैं count star as employee count. तो एम्प्लॉय काउंट करेगा आपके पास और ये आपको रिटर्न कर देगा यहाँ पर फाइव। ठीक है, यानी कि फाइव रिकॉर्ड्स हैं आपके पास, वन टू थ्री फोर फाइव। तो ये स्टार का मतलब है सारे आपको लेने हैं। इन केस अगर आपके पास इसमें कोई नल वैल्यू होती, ब्लैंक एम्प्टी होता, और अगर आप केवल काउंट करते तो काउंट क्या करता है, जो न्यूमेरिक वैल्यूज है उसी को काउंट करता है, जबकि काउंट स्टार के अगर बीच में कोई एम्प्टी भी है तो अभी उसको काउंट करके बताएगा। ऐसे ही आपके पास एक फंक्शन है जिसका नाम है मैक्स। मैक्स क्या करेगा, सबसे ज्यादा इसमें से किसको सैलरी मिल रही है, एट थाउजेंड वाले को। तो ये सबसे बड़ी जो वैल्यू है वो आपको रिटर्न करेगा, मैक्सिमम वैल्यू रिटर्न करता है। इसी टाइप से यहाँ बस एक फंक्शन का नाम अपन चेंज कर रहे हैं मैक्स, बाकी इसमें कुछ भी चेंज नहीं है। और नेक्स्ट है आपके पास मिन। अगर आप मिन लिखते हैं तो सबसे लोएस्ट जो वैल्यू है आपके पास में जो कि है फाइव थाउजेंड, तो ये आपको रिटर्न करेगा। ठीक है, तो सम क्या करता है, सभी को जोड़ता है। एवरेज क्या करेगा, एवीजी इनका एवरेज निकाल के देगा, काउंट काउंट करके बताएगा, मैक्स मैक्सिमम वैल्यू बताएगा, मिन मिनिमम वैल्यू बताएगा। तो ये सब क्या थे आपके पास एग्रीगेट फंक्शंस। ऐसे ही जैसे मैं आपसे कह रहा था कि एक बिल्ट इन फंक्शंस होता है और एक यूजर डिफाइंड फंक्शंस होता है। तो ये जो फंक्शंस थे आपके पास में जो दो टाइप के थे अपने कोर्स में केवल दोस्तों यही है और मोस्टली हम यही यूज करते हैं। हम मतलब डेवलपर्स भी जो होते हैं वो यही यूज करते हैं। बहुत कम चांस होता है कि MySQL में आपको कोई फंक्शंस बनाना पड़े, क्योंकि जनरली हम लोग अपने सारे फंक्शंस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बना चुके होते हैं। लेकिन अगर आप बनाना चाहें तो आप बना भी सकते हैं। इसके लिए अगर अपन देखें तो you can create your own custom functions, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, यूजर डिफाइंड फंक्शंस। तो आप अपने खुद के फंक्शंस बना सकते हैं in MySQL using the create function statement. कौन सा फंक्शन का स्टेटमेंट, कौन सा स्टेटमेंट आप यूज करते हैं, क्रिएट फंक्शंस। कैसे लिखते हैं, तो आप लिखते हैं क्रिएट देन फंक्शन और फंक्शन का नाम जैसे कि स्क्वायर। और इस फंक्शन में क्या पास करते हो आप, तो यहां से आपने भेजा है सपोज की फाइव, तो फाइव क्या है, तो एन इंटीजर है, एक इंटीजर वैल्यू भेज रहे हो जो जाके स्टोर होगी एन नाम की वेरिएबल में। ठीक है, और वो रिटर्न भी क्या करेगा वापस इंटीजर, लाइक फाइव इंटू फाइव जो भी आपके पास है उसका स्क्वायर भेजेगा, तो रिटर्न वैल्यू भी क्या होगी, इंटीजर ही होगी। यहां से बिगिन और एंड लिखते हैं और इसके अंदर आप लिखते हैं रिटर्न एन इंटू एन। ठीक है, तो बस ये आपको इतना सा इसमें लिखना होता है। ये आपके पास एक फंक्शन बनाने के लिए एक आपके पास में एग्जाम्पल है बेसिकली, इसको आप यूज कर सकते हैं। ठीक है।
तो यही देख रहे हैं हम लोग कि आप क्रिएट फंक्शन यूज करते हो। These functions can take parameters, perform operations and return a single value, जो आप चाहें, जैसे आपकी रिक्वायरमेंट हो वैसे आप क्रिएट कर सकते हैं। Example of creating a user defined function. Here is an example of creating a simple functions that take an integer, जो क्या कर रहा है, यूजर से एक इंटीजर ले रहा है एंड रिटर्न इट्स स्क्वायर, और उसका स्क्वायर वापस रिटर्न कर रहा है। तो हमने एक स्क्वायर नाम का फंक्शन बना दिया MySQL में। आप इतना लिख करके अपना फंक्शन क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं फिर कह रहा हूँ हमारे कोर्स में है ही नहीं, तो हम इसको सिर्फ एक समझने के लिए इसको बात कर रहे थे इसके ऊपर, ठीक है। खैर ये अपन की बेसिक सारी बातें हो गई है। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर टेक्स्ट और स्ट्रिंग फंक्शंस को लेकर के। तो मैंने आपसे अभी बोला था कि जो बेसिक आपके पास में या कह सकते हैं फंक्शंस आपके पास होते हैं या बिल्ट इन फंक्शंस जो हैं, इस बिल्ट इन फंक्शंस को मैंने आपसे कहा था कि तीन टाइप के आपके पास होंगे, ठीक है। मतलब वैसे तो आपके पास जो बिल्ट इन है, ठीक है, ये दो टाइप के थे, एक सिंगल रो और एक मल्टीपल रो। अब ये सिंगल रो वाले जो हैं वो फिर से आपके पास तीन टाइप के थे, एक है टेक्स्ट वाला, तो अपन अभी पहले टेक्स्ट को डिस्कस करते हैं, आगे अपन फिर न्यूमेरिक भी कर लेंगे और लास्ट में अपन डेट एंड टाइम भी डिस्कस करेंगे। चैप्टर खत्म हो जाएगा, फिर नेक्स्ट जो चैप्टर सेवन होगा उसमें हम बात कर लेंगे अपने एग्रीगेट फंक्शंस को लेकर के, जो थोड़ा सा डिस्कस कर लिया है। दोस्तों यहाँ पर हमारे लिए कुछ फंक्शंस ऐसे हैं जो हर बार रिपीट होते हैं, ठीक है, तो उनको तो मैं आपको फोर्सफुली बोलूंगा, इसको आप बहुत अच्छे से आप देखिएगा। बाकी कुछ और फंक्शंस भी हैं जो आप थोड़ा ऐसे ही बस एक बार देख लीजिए। देखिए यहाँ पर मैं एक और क्या काम कर रहा हूँ आप देखना, मैंने लिखा है सेलेक्ट, ठीक है, आस्की ऑफ ए सपोज। तो दोस्तों आप सिंपल से काम कर सकते हैं, MySQL स्टार्ट करें और अपने कंप्यूटर में और MySQL में एज it is आपको लिखना है, मतलब इसका प्रैक्टिकल करने की भी कोई खास ज़रूरत आपको अभी नहीं पड़ेगी, मतलब मैं इसको प्रैक्टिकली आपको समझाऊं इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप अपने घर पे इसको एक बार ज़रूर कंप्यूटर में एग्जीक्यूट करके देखें। हालांकि मैं पूरी कोशिश करूंगा ऐसे भी आपको समझ में आ जाए, ठीक है, बट फिर भी अगर आपको लगे तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना ताकि मैं इन सभी के आपको फिर से प्रैक्टिकली बता सकूं। चलिए तो हम यहाँ पर बात करते हैं कि जो टेक्स्ट और स्ट्रिंग फंक्शंस क्या है। MySQL provides a variety of string functions to perform operation on string values. Here are some of the most commonly used string functions along with example. So देखिए यहाँ पर तो मैं कुछ बता रहा हूँ आपको वो सारे जो इंपॉर्टेंट है, लेकिन ऐसा नहीं कि इतने ही हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे फंक्शंस हो सकते हैं, लेकिन जो हमारी बुक में है और उसके अलावा थोड़े से मैंने इसमें और ऐड कर रखे हैं जो हमें जानना जरूरी होता है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पर आस्की के बारे में। आस्की क्या होता है दोस्तों कि आस्की का मतलब होता है American standard code for information interchange, ठीक है। आस्की ये नाम आपने शायद पहले भी सुन रखा होगा, क्लास इलेवेंथ में भी सुना होगा और शायद आपने उससे छोटी क्लासेस में भी सुन रखा होगा। दोस्तों जब भी आप कीबोर्ड से कोई की दबाते हैं, जैसे कि अगर मैं कीबोर्ड से ए दबाता हूं तो कंप्यूटर को तो बाइनरी समझ में आती है, आप अच्छे से जानते हैं कंप्यूटर इसको क्या समझता है, One zero one zero one zero, ये वाली लैंग्वेज समझता है कंप्यूटर। तो क्या ए दबाने पर कंप्यूटर में ए जाता है? बिल्कुल नहीं। तो क्या होता है कि हर एक की का अपना एक नंबर होता है। जैसे ए का नंबर होता है 65, ऐसे ही जब आप कैपिटल बी दबाते हैं तो उसका एक नंबर होता है 66, ऐसे ही अगर कैपिटल सी दबाते हैं तो उसका नंबर होता है 67, और इस तरीके से ये आगे चलता जाता है। ठीक है, तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि ये जो आपके पास ए टू जेड है, कैपिटल ए से कैपिटल जेड, ये होता है 65 से लेकर के 90 तक। ठीक है, 65 से लेकर के 90 तक। अगर आप स्मॉल ए से स्मॉल जेड जा रहे हैं, ठीक है, अगर आप स्मॉल ए से स्मॉल जेड जा रहे हैं तो इस केस में अपन कहते हैं कि 97 से लेकर के 122 होते हैं। और ऐसे ही अगर आप कीबोर्ड से लगाते हैं 0 से लेकर के 9 तक, तो ये आपके पास होते हैं 48 टू 57। ठीक है, तो ये ऐसे अलग-अलग आपके पास नंबर होते हैं जो कि कीज दबाने पर होते हैं, और फिर इन कीज के यानी कि इन नंबर को वापस कन्वर्ट किया जाता है बाइनरी में, और फिर आपका डेटा स्टोर होता है। तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि अगर मैं ये देखना चाहता हूं कि ए का आस्की कितना होता है, तो मैं क्या लिखूंगा, सेलेक्ट आस्की ऑफ ए। ठीक है, तो ये क्या रिटर्न करेगा, 65, तो उसका आस्की है। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पर capital B, capital C, capital D, capital E की बात करता हूं तो ये होगा 66, ये 67, ये 68, ये 69। अगर कैपिटल जेड होता तो कितना हो जाता, 90। अब देखिए होता क्या है, हो सकता है आपके माइंड में कंफ्यूजन हो 65 से पहले वाली कीज कौन-कौन सी है। तो बहुत सारे स्पेशल सिंबल्स हमारे कीबोर्ड में होते हैं। जैसे अगर मैं बात करता हूं, अगर आप स्पेस दबाते हैं, स्पेस बार, तो स्पेस बार का भी एक नंबर होता है, दैट इज 32। ऐसे ही प्लस माइनस या फिर मल्टीप्लाई या डिवाइड या फिर dot double quote at the rate, कितनी सारी कीज आपके कीबोर्ड में होती है। ठीक है, तो उन सभी का, हर की का अपना एक नंबर होता है और वो नंबर जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, आस्की। आस्की का मतलब है American standard code for information interchange. ठीक है, तो ये आस्की फंक्शंस के थ्रू क्या कर सकते हो आप कि किसी भी कैरेक्टर की एक आस्की वैल्यू पता कर सकते हो। Return the ASCII value of the left most character of a string, जो भी आप इसमें लिखेंगे उसकी आस्की वैल्यू दिखाता है। अगर आप लिखते हैं कैर, कैर का मतलब होता है कि अगर आपने इसके अंदर, ठीक है, मतलब जब फंक्शंस आप यूज कर रहे हैं उस फंक्शंस के अंदर, जैसे आपने यहाँ आस्की में ए लिखा तो ए का क्या मिला, 65। लेकिन मैं ये चाहता हूं अगर मैं 65 लिखता हूं तो उसके ऊपर कौन सा कैरेक्टर है, ये आप लिख सकते हैं कैर फंक्शन के थ्रू।
This function returns the character of each integer passed. मतलब आपने जो भी आस्की वैल्यू, जो भी इंटीजर वैल्यू भेजी है उसका एक कैरेक्टर कौन सा बन सकता है, जस्ट इसका उल्टा फंक्शन है ये। आस्की में आप क्या करते हो, कैरेक्टर बता के नंबर देखते हो, इसमें नंबर दे करके उसका कैरेक्टर पूछते हो। अब देखिए आपकी जो बुक है उसमें आपका लिखा है कि सेलेक्ट और केयर, और उसी में आपने एक नंबर देखा होगा। अब हो सकता है कि ये आपका नहीं चले क्योंकि अलग-अलग वर्जन पे अगर हम काम करें तो पुराने वर्जन पे केयर से काम चल जाता था, लेकिन अब हमको इसमें साथ में ऐड भी करना होता है। तो आप लिखते हैं सपोज 97, ठीक है, और 97 के बाद मैंने क्या लिखा है, यूजिंग आस्की। आपको ये और लिखना पड़ेगा। हो सकता है अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो उसमें केवल इससे भी चल सकता है, अदरवाइज आपको ये भी लिखना पड़ सकता है। तो एक बार आप इसको बिना लिखे चलाकर देखेंगे तो भी शायद वही आंसर आ सकता है, और अगर आपके पास कोई एरर आती है तो फिर आप उसमें साथ लिख देंगे यूजिंग आस्की। ये क्या करेगा दोस्तों, 97 का कैरेक्टर क्या है, तो मैंने आपको अभी बताया था 97 पे क्या मिलता है आपको, स्मॉल ए। तो ये फंक्शन रिटर्न करेगा आपके लिए एक स्मॉल ए, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं देखना चाहता हूं, एक फंक्शन है मेरे पास लेंथ। लेंथ फंक्शन क्या काम करता है, जैसे मैं अगर सपोज मैं अपने नाम की बात करता हूं, मेरा नाम है Suren, S U R E N, इसमें नंबर ऑफ कैरेक्टर्स कितने हैं, तो ये मुझे रिटर्न क्या करेगा 5, मतलब इसकी लेंथ कितनी है, इस स्ट्रिंग की लेंथ कितनी है दोस्तों 5, तो ये मुझे रिटर्न करेगा 5, ठीक है। अब इसके लिए दो फंक्शन है, अगर आप लेंथ देखना चाहते हो, आप केवल लेंथ लिखेंगे तो भी चल जाएगा, और आप कैर अंडरस्कोर लेंथ लिखते हैं तो भी चलेगा, दोनों ही फंक्शन सेम काम करते हैं। जैसे ये फंक्शन क्या करता है, returns the length of a string in character and bytes, ठीक है, रेस्पेक्टिवली। आपने नंबर ऑफ बाइट्स, इसमें जैसे मैंने 5 कैरेक्टर पास किए हैं तो ये 5 देगा। लाइक मैं यहाँ पर लिखता हूँ सेलेक्ट, फिर लिखता हूँ char underscore length of hello, तो हेलो में क्या है, 5 कैरेक्टर है। इसी टाइप से अगर मैं कैर अंडरस्कोर लेंथ की जगह लिखना चाहता हूँ खाली लेंथ, तो मैंने दोनों को यूज किया है, कॉमा लेंथ ऑफ हेलो, तो ये फंक्शन भी क्या रिटर्न कर रहा है 5, और ये फंक्शन भी क्या रिटर्न कर रहा है 5, क्योंकि हेलो की लेंथ 5 है। दोनों का सेम काम है, ठीक है। तो आप चाहें तो ये भी यूज कर सकते हैं, आप चाहें तो ये वाला भी यूज कर सकते हैं, दोनों ही 5 और 5 रिटर्न करने वाले हैं आपको। I think दोस्तों तीनों फंक्शन क्लियर है। आस्की फंक्शन क्या काम करता है कि जो भी आपने यहाँ पर आस्की कैरेक्टर, जो भी कैरेक्टर डाला उसकी एक आस्की वैल्यू देता है, और कैरेक्टर फंक्शन क्या करता है, जो आस्की डाली है उसका आपको एक कैरेक्टर यहाँ पर रिटर्न करता है। लेंथ क्या करता है, उसकी टोटल जो लेंथ है वो आपको बताता है, जो भी स्ट्रिंग आपने पास करी है।
एक फंक्शन है दोस्तों कॉन्केटिनेट। कई बार क्या होता है कि हम लोग ना कुछ वेबसाइट्स को लॉगिन करते हैं, लॉगिन करते हैं तो आपने देखा होगा कि वो आपसे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम पूछता है। लाइक मेरा नाम है सुरेन सोलंकी, तो मैंने लिखा सुरेन और लास्ट नेम में लिख दिया सपोज सोलंकी। अब ये क्या होगा दोस्तों कि जब मैं लॉगिन करता हूं सक्सेसफुली तो वहां लिखा आएगा वेलकम सुरेन सोलंकी। वो क्या करता है, दो स्ट्रिंग को एक साथ जोड़ करके दिखाता है। तो अगर आप भी ऐसे दो अलग अलग स्ट्रिंग को ज्वाइन करना चाहते हैं, जोड़ना चाहते हैं, तो आप फंक्शन यूज करते हैं कॉन्केटिनेट। ठीक है, तो कॉन्केटिनेट का मतलब क्या होता है, दो स्ट्रिंग को एक साथ में जोड़ना। तो इसके लिए आप यहाँ यूज करते हैं फंक्शन कॉनकैट। ठीक है, तो कॉन कॉन्केटिनेट का क्या है, कॉनकैट ये फंक्शन है। कॉनकैट क्या करता है, कॉन्केटिनेट्स या कह सकता है कॉन्केटिनेट्स टू और मोर स्ट्रिंग, दो या दो से ज्यादा स्ट्रिंग को एक साथ में जोड़ता है। लेकिन दोस्तों इसमें स्पेस आपको मैनुअली खुद लगाना होगा, अगर आपने स्पेस नहीं डाला है तो इसमें भी स्पेस नहीं आएगा। जैसे अगर अपन देखें तो मैंने लिखा है सेलेक्ट कॉन्कैट और फिर लिखा हेलो। हेलो के लिए मैंने क्या करा, सिंगल कोट में हेलो लिखा है ऐसे ही, ठीक है। उसके बाद लगाया कॉमा, कॉमा करके मैंने क्या कर दिया, एक सिंगल कोट शुरू एक सिंगल कोट खत्म यहाँ पर। तो इसमें मैंने क्या करा, हेलो और वर्ल्ड के बीच में एक स्पेस दिया, फिर कॉमा करके मैंने फिर से यहाँ लिखा है वो है वर्ल्ड, ठीक है, और ये आपकी स्ट्रिंग हो जाती है खत्म। तो ये क्या करता है दोस्तों, हेलो फिर स्पेस और फिर वर्ल्ड को कॉन्केटिनेट करता है, जोड़ता है हेलो स्पेस वर्ल्ड के साथ। इस तरीके से आप देखते हैं आपका वो जो दो या तीन या जितनी भी स्ट्रिंग्स हैं वो सब आपस में जुड़ जाती है। ऐसे ही हम एक फंक्शन यूज कर सकते हैं दोस्तों in S T R. In S T R function क्या काम करता है कि इस पर्टिकुलर स्ट्रिंग में ये पर्टिकुलर कैरेक्टर या सब स्ट्रिंग आ रही है या नहीं। इन एस टी आर यानी कि इन स्ट्रिंग, ठीक है, इस स्ट्रिंग में ये है या नहीं ये पता करना है। तो दोस्तों ये आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Returns the position of the first occurrence of a sub string. Like दोस्तों मैंने लिख रखा है यहाँ पर कॉर्पोरेट फ्लोर, ठीक है। अब कॉर्पोरेट फ्लोर में अगर आप ढूंढें तो क्या ढूंढ रहे हैं यहाँ पर, ओ आर। अब ओ आर यहाँ पर भी मिल रहा है और ओ आर यहाँ पर भी मिल रहा है और हो सकता है ओ आर यहाँ पर भी मिल रहा है। तो कौन सा ओ आर आपको ढूंढना है, ठीक है। तो मैंने लिखा returns the position of the first occurrence, जो सबसे पहले मिलता है। तो क्या है आपके पास में फंक्शन, मैंने लिखा सेलेक्ट इन एस टी आर, फिर लिखा है corporate floor comma O R. ये ध्यान रखेंगे आपकी जो स्ट्रिंग आपके पास होती है वो हमेशा सिंगल कोट के अंदर होती है। तो सिंगल कोट में आपने क्या लिखा है, कॉर्पोरेट फ्लोर, और फिर आपने क्या लिख दिया यहाँ पर और। तो यहाँ पर जो सबसे पहले और आया है वो पोजीशन बता रहा है। तो देखिए ये है वन, ये है टू, ये है थ्री, ये है फोर, ये है फाइव, इस तरीके से आपकी स्ट्रिंग चल रही है। ओ आर की पोजीशन कहाँ मिली है, ठीक है, तो ये टू थ्री पे, तो उसने क्या रिटर्न कर दिया, रिटर्न्स टू। सेकंड पोजीशन से ये ओ आर मिल रहा है, ये आपको रिटर्न कर रहा है।
ऐसे ही आपके पास है लोकेट। लोकेट फंक्शन क्या काम करता है, returns the position of the first occurrence of a sub string within a string. तो इसमें देखें अगर आपके पास आता है, मैं लिखता हूं वर्ल्ड, ठीक है, इसमें क्या कर रहे हैं हम, वर्ल्ड को ढूंढ रहे हैं हेलो वर्ल्ड में। थोड़ा सा उल्टा हो गया है इसमें। इन एस टी आर में क्या था कि पहले आप एक स्ट्रिंग लिखते हैं जिसमें, जिसके अंदर आपको ढूंढना और क्या ढूंढना है। उल्टा हो गया नीचे वाले में, इसमें क्या है, क्या ढूंढना है और किसमें ढूंढना है, ठीक है। तो मैंने लिखा है वर्ल्ड ढूंढना है, किसमें, हेलो वर्ल्ड में। तो देखिए एक दो तीन चार पांच, स्पेस आ गया छह और सात से आपके पास वर्ल्ड शुरू हो रहा है। तो ये क्या कर रहा है, आपको रिटर्न कर रहा है सेवन। इन दोनों में एक छोटा सा फर्क है, वापस बोल रहा हूं। इसमें क्या कर रहे हो आप, सपोज कि मैं कह रहा हूं कि कंप्यूटर, ठीक है, कंप्यूटर में अपन क्या ढूंढ रहे हैं, पी यू टी, और अगर इसकी बात करता हूं तो इसमें अपन पी यू टी ढूंढ रहे हैं, किसमें, कंप्यूटर में। इन दोनों में बस एक छोटा सा फर्क है, आई थिंक समझ में आ गया होगा किसमें क्या ढूंढना है और क्या ढूंढना है किसमें। ये छोटा सा गैप, थोड़ा सा डिफरेंस है किसमें, लोकेट और इन एस टी आर में। इन एस टी आर थोड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है आपके पास एल केस, यू केस, ठीक है। तो एल केस और यू केस है क्या, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये जरूर याद रखिएगा। ऐसे ही लेफ्ट और राइट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर बार एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं और उसका एक आउटपुट आपसे पूछा जाता है। तो देखिए एल केस का मतलब क्या है, आप एल केस भी लिख सकते हैं या फिर आप लोअर भी लिख सकते हैं। Converts a string to lower case, like अगर मैं कहता हूं मेरे पास एक स्ट्रिंग है S U R E N, ठीक है, इस तरीके से अगर मैं इस पूरी स्ट्रिंग को, चाहे ये पूरा अपर में हो या बिक्स में भी हो, मैं इसको कन्वर्ट करना चाहता हूं लोअर केस में, तो मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से देखना चाह रहा था एस यू आर ई एन, कुछ सपोज ऐसे ही। तो इसके लिए मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, फंक्शन लेना पड़ेगा एल केस या लोअर। तो मैंने लिखा है सेलेक्ट लोअर और लिख दिया है हेलो, H E L L O. ये क्या करता है दोस्तों, आपने जो भी स्ट्रिंग पास करी है उसको शॉर्ट में, यानी कि कह सकते हैं कि लोअर केस में कन्वर्ट करके रखता है। ये आपको समझ में आ गया होगा कि किसी भी स्ट्रिंग को अगर आप लोअर केस में बदलना चाहते हैं MySQL में, तो एक फंक्शन है लोअर, आप लोअर भी लिख सकते हैं और आप इसकी जगह पर एल केस भी लिख सकते हैं, बाकी सब कुछ सेम था। आप एल केस भी लिखेंगे तो भी वही आउटपुट आएगा, आप लोअर लिखेंगे तो भी आएगा, सेम टू सेम। वैसे दोस्तों आप अपर या यू केस को यूज करके अपनी स्ट्रिंग को अपर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ लिखा है सेलेक्ट अपर ऑफ हेलो, तो ये जो हेलो अपन ने लिखा है, लिखा है स्मॉल में, तो इसका जो आउटपुट है वो क्या आ रहा है, कैपिटल में आपको मिल रहा है। ऐसे ही लेफ्ट और राइट से अगर आपको कुछ कैरेक्टर्स पता करने हैं, ठीक है, कि इस पोजीशन से या आपको लेफ्ट से कितने कैरेक्टर, राइट से कितने कैरेक्टर चाहिए, तो आप वो भी ले सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर देखता हूँ एक फंक्शन है लेफ्ट, ये क्या करता है, returns the left most Numbers of character as specified. जैसे मैं लिखता हूँ सेलेक्ट लेफ्ट हेलो और यहाँ लिखता हूँ टू, तो ये क्या करेगा दोस्तों, लेफ्ट साइड से टू कैरेक्टर लेगा, ठीक है। जैसे अगर मैंने इसमें लिखा है Scoreshala, ठीक है, तो Scoreshala से ये लेफ्ट साइड से अगर लेने हैं आपको दो कैरेक्टर तो एस सी देगा। अगर आप यहाँ पर सपोज राइट साइड से चार कैरेक्टर लेना चाह रहे हैं तो एच ए एल ए मिलेगा कब, जब आप लिखेंगे राइट। राइट में आपको वो स्ट्रिंग और कितने कैरेक्टर चाहिए आपको, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा लेफ्ट साइड से कितने कैरेक्टर लेने हैं या राइट साइड से कितने कैरेक्टर लेने हैं आपको। इसी तरीके से नेक्स्ट है आपके पास एल ट्रिम, वैसा ही आर ट्रिम और एक है आपके पास ट्रिम। अब होता क्या है दोस्तों कि ये जो अपन फंक्शंस डिस्कस कर रहे हैं ये काम करते हैं अपने पास डायनामिकली। डायनामिकली का मतलब है कि आप कोई सॉफ्टवेयर यूज़ करें, जैसे कि पाइथन में काम कर रहे हैं, हो सकता है कि आप किसी सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हैं जिसमें यूज़र कुछ वैल्यूज़ डाल रहा है और वो वैल्यू आपके पास आ रही है और हो सकता है उसने आगे या पीछे स्पेसेस डाल रखे हैं। तो जैसे कि अगर मैं बात करता हूँ कि मैं एक फॉर्म फिल कर रहा था और उस फॉर्म में मेरे को ना अपना एक एड्रेस लिखना है, तो एड्रेस के लिए मैंने एक स्पेस छोड़ दिया और फिर उसके बाद में मैं जाके लिखता हूँ जोधपुर, ऐसे ही कुछ अपनी सिटी या कुछ लिख रहा हूँ। हो सकता है कि मैं यहाँ पर जो अपने ईमेल आईडी लिखता हूँ तो ईमेल आईडी के अंदर मैंने यहाँ आगे भी कुछ स्पेस छोड़ दिया, फिर मैं लिखता हूँ X Y Z at the rate Gmail dot com और पीछे भी थोड़ा स्पेस छोड़ दिया। तो आपको अगर आगे से स्पेस हटाना है या पीछे से अगर आप स्पेस हटाना चाहते हैं तो आगे वाले यानी कि लेफ्ट साइड वाले स्पेसेस को हटाने के लिए आप एल ट्रिम फंक्शन को यूज करेंगे और पीछे वाले फंक्शन पीछे वाले स्पेसेस को हटाने के लिए आप आर ट्रिम नाम के फंक्शन को यूज करते हैं। तो ये क्या करता है, रिमूव्स करता है leading spaces from a string, मतलब आगे वाले जो स्पेसेस हैं, लेफ्ट साइड वाले जो स्पेसेस हैं उनको हटाता है। जैसे कि सेलेक्ट एल ट्रिम, एक देखिए हेलो से पहले और बाद में मैंने स्पेस लिखा है, अगर अपन इसको एंटर करते हैं तो ये रिटर्न करता है आपको हेलो, लेकिन आगे का स्पेस जो है उसने ये वाला स्पेस हटा दिया लेकिन पीछे वाला स्पेस उसने नहीं हटाया है। तो आगे वाला हटाना है तो आप क्या लिखते हैं यहाँ पर एल ट्रिम। ऐसे ही अगर आप पीछे वाला स्पेस हटाना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या लिखना है, आर ट्रिम। जैसे आर ट्रिम में यहाँ पर और यहाँ पर स्पेस है, ठीक है, मैंने इसको जो स्ट्रिंग लिखी है हेलो, उसके आगे और पीछे स्पेस डाला है, लेकिन जब आप इसका आउटपुट देखेंगे तो आपको आगे वाला स्पेस तो मिल रहा है लेकिन पीछे वाला स्पेस नहीं मिल रहा है, ठीक है। इसका मतलब है कि ये आर ट्रिम क्या करता है, राइट साइड वाले स्पेस को हटाता है, एल ट्रिम क्या करता है, इसके आगे वाले जो लेफ्ट साइड वाले स्पेसेस को रिमूव करता है। ऐसे ही आपके पास एक फंक्शन है जो है आर सॉरी ट्रिम।
तो एल ट्रिम क्या है, लेफ्ट साइड से ट्रिम करता है, आर ट्रिम क्या करता है, राइट साइड से ट्रिम करता है, जबकि ट्रिम क्या करता है, आगे से और पीछे से दोनों साइड में जो भी स्पेसेस हैं, जैसे इसमें अपन देख रहे थे आगे और पीछे दोनों साइड में स्पेसेस थे, तो वो दोनों साइड के स्पेसेस को रिमूव करता है। ठीक है, तो इस चीज को आप ध्यान रखना, आपके एग्जाम में पक्का एक ऐसा क्वेश्चन जरूर आएगा जिसमें एक क्वेश्चन लिखा होगा। ठीक है, सपोज एक स्ट्रिंग लिखी होगी, एल ट्रिम के अंदर कुछ स्ट्रिंग पास कर दी और फिर उसका आउटपुट क्या है, एक नंबर का आपके पास है। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शंस थे आपके पास, L trim, R trim, in S T R, ऐसे ही आपके पास सब एस टी आर और मिड भी एक इंपॉर्टेंट आपके पास है। ये तीनों के तीनों फंक्शन दोस्तों एक जैसे ही काम करते हैं, आप सब स्ट्रिंग, सब एस टी आर या मिड फंक्शन यूज कर सकते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पर कहता हूँ ये फंक्शन करेगा क्या, ये एक्सट्रैक्ट करेगा पर्टिकुलर सब स्ट्रिंग को उसके अंदर से। जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ सब स्ट्रिंग और हेलो, ठीक है, हेलो वर्ल्ड में थर्ड कैरेक्टर से मुझे पांच पर्टिकुलर कैरेक्टर लेने हैं। तो मैंने क्या लिखा है, मैंने लिखा है H E L L O space world, W O R L D. अब इसमें आप पोजीशन जानते हैं दोस्तों, ये है वन, ये है टू, ये है थ्री, ये रही फोर, ये रही फाइव, ये वाली सिक्स, ये सेवन, एट, नाइन, टेन और इलेवन। तो देखिए ये क्या कर रहा है, ये रिटर्न्स एल एल ओ, ठीक है, और फिर स्पेस डब्ल्यू, क्योंकि आपने क्या बोला है थर्ड से, थर्ड पोजीशन ये रही, कितने कैरेक्टर फाइव, one two three four five, ये पांच कैरेक्टर आपके लिए रहा है इंक्लूडिंग स्पेस। तो ये आपको क्या दे रहा है, L L O space W. अगर आप यही फंक्शन, मतलब थोड़ा सा चेंज, सब स्ट्रिंग की जगह सब एस टी आर लिखेंगे तो भी आपके पास वही आउटपुट आने वाला है। और अगर आप मिड लिखते हैं, मिड, तो भी आपके पास यही आउटपुट आने वाला है। तो इन तीनों के तीनों फंक्शंस का आउटपुट आपके पास एक ही आएगा अगर आप सेम वैल्यूज पास कर रहे हैं। आप सब स्ट्रिंग लिखें, सब एस टी आर लिखें या मिड लिखें, एक ही है। ऐसे ही एक फंक्शन आपके पास आता है, दैट इज रिपीट. रिपीट का मतलब क्या है कि इस स्ट्रिंग को कितनी बार रिपीट करना। जैसे पाइथन में आपने पढ़ा होगा कि अगर हम लोग लिखते हैं फाइव इंटू हेलो, ठीक है, मैं ऐसे लिखता हूं फाइव इंटू हेलो, तो ये क्या करेगा दोस्तों, hello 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 hello, पांच बार ये आपके पास स्ट्रिंग वापस रिपीट कर देता है। सेम आपके पास MySQL के अंदर एक फंक्शन है रिपीट। रिपीट में आप लिखते हैं सेलेक्ट रिपीट हेलो थ्री, तो ये क्या करेगा, हेलो हेलो हेलो, तीन बार आपके वो स्ट्रिंग वापस रिपीट करके देगा। आप एज इट इज दोस्तों ये जैसा मैंने लिखा है एज इट इज आपको यहाँ से यहाँ तक अपने MySQL में लिखना है, सेमीकोलन लगाएं, एंटर करें, आपको आउटपुट देखने को मिल जाएगा। सेम अगर आप कोट लगाना चाहते हैं, कोटेशन के लिए क्या होता है कि वहां आपको ऐसे एक सिंगल कोट के अंदर आपको लिखना है जो भी आप लिखना चाहते हैं। जनरली आउटपुट कैसे मिलेगा, अगर आप एक्स वाई जेड लिखते हैं आउटपुट में ऐसा आता है, लेकिन अगर आप एक कोटेशन की बात करें तो उसके ऊपर सिंगल कोट भी आना चाहिए। तो अगर आप कोट चाहते हैं, सिंगल कोट चाहते हैं, तो आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पर कोट फंक्शन। ये क्या करेगा, escape the argument for use in an SQL statement. जैसे अगर आपने लिखा है select quote of hello world, तो ये हेलो वर्ल्ड का जो रिटर्न करता है वो साथ में सिंगल कोट आपको एज इट इज देखने को मिलेगा आउटपुट में भी। उस पर क्या करेगा, सिंगल कोट लगा करके आपको डिस्प्ले करेगा कोट फंक्शन। ठीक है, तो इसमें जो है आपके पास ये वाला फंक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको स्टार कर सकते हैं। ठीक है, स्टार का मतलब हो गया ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, 14 नंबर वाला। बाकी ठीक है, आप एक बार देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपके पास दोस्तों रिप्लेस। रिप्लेस फंक्शन क्या काम करता है, मैं यहाँ पर एक पर्टिकुलर स्ट्रिंग की जगह एक दूसरी स्ट्रिंग डालना चाहता हूँ। जैसे सपोज आप कई बार क्या करते हैं कि आपके पास एक स्ट्रिंग आई है और इस स्ट्रिंग में इस नाम की जगह ये नाम रख सकते हैं। जैसे सपोज कि दिल्ली पब्लिक स्कूल है, उसकी जगह आप कोई दूसरा नाम लगाना चाहते हैं, तो दिल्ली की जगह या पब्लिक की जगह या स्कूल की जगह अगर आप कुछ दूसरी स्ट्रिंग रखना चाहते हैं तो वो आप यहाँ रिप्लेस फंक्शन के थ्रू कर सकते हैं। तो इसमें क्या लिखा है मैंने, select replace hello space world, ठीक है, और इसमें मैं लिखता हूं एक तो ये रही स्ट्रिंग और इसमें लिख रहा हूं मैं वर्ल्ड और फिर लिखता हूं MySQL। तो ये क्या करेगा दोस्तों, हेलो वर्ल्ड में ये जहां पर वर्ल्ड आ रहा है इस वर्ल्ड की जगह ये क्या लिख रहा है, MySQL। ठीक है, तो ये क्या है कि हो सकता है यूजर कुछ इनपुट करेगा, उसमें ये जो वर्ड है इस वर्ड की जगह ये रिप्लेस हो जाए। तो आपने लिखा हेलो वर्ल्ड में वर्ल्ड की जगह MySQL आ जाए, इससे आउटपुट क्या आएगा, हेलो MySQL। हेलो वर्ल्ड नहीं आएगा, हेलो MySQL आएगा, क्योंकि वर्ल्ड की जगह ये MySQL से रिप्लेस हो रहा है। ऐसे ही दोस्तों आपके पास एक और फंक्शन है strcmp। strcmp क्या करता है, कंपेयर करता है दो स्ट्रिंग को। दो स्ट्रिंग को क्या करेगा, आप देखते हैं एक है हेलो और एक है वर्ल्ड। क्या हेलो और वर्ल्ड दोनों सेम है? अगर ये सेम है तो ये क्या करता है दोस्तों, आपको रिटर्न करता है या तो जीरो या करता है वन या फिर करता है माइनस वन। तो मैं कर देता हूं माइनस वन, जीरो और वन। अगर आपके पास फर्स्ट स्ट्रिंग जो है वो बड़ी है या सेकंड स्ट्रिंग आपके पास बड़ी है या दोनों सेम है, तो अगर आपके पास दोनों सेम है तो रिटर्न करता है जीरो, अदरवाइज दोस्तों आपको रिटर्न करेगा ये माइनस वन या फिर वन।
ठीक है। बेसिकली कहूं तो दोनों स्ट्रिंग को यहाँ पर जो है वो कंपेयर कर रहा है, दोनों स्ट्रिंग सेम होनी चाहिए। जैसे कि मैं कह रहा हूं एक है पुट और दूसरा आपके पास है पुट। अब ये दोनों सेम है तो रिटर्न कर देगा जीरो, अदरवाइज वो आपको माइनस वन या वन दिखाएगा। ऐसे ही आपके पास एक फंक्शन आता है रिवर्स। रिवर्स का मतलब क्या है, आपने लिखा तो है H E L L O, लेकिन इसका आउटपुट क्या आएगा, O L L E capital H, मतलब उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप किसी स्ट्रिंग को रिवर्स में डालना चाह रहे हैं तो फिर आप इसको यूज कर सकते हैं। इसी टाइप से अगर आप फंक्शन यूज करते हैं स्पेस, तो स्पेस फंक्शन क्या काम करता है दोस्तों, आपको उस स्ट्रिंग के बीच में कितने स्पेस चाहिए थे। जैसे अगर आप कॉन्केटिनेट फंक्शन देखे थे कॉन्कैट, तो कॉन्कैट में क्या है, हमने एक स्पेस डाला एक। अगर आपको एक से ज़्यादा स्पेसेस चाहिए, आप चाहते हैं किसी स्ट्रिंग में फर्स्ट नेम और लास्ट नेम के बीच में दो स्पेसेस आए, चार स्पेसेस आए, दस स्पेसेस आए, तो फिर आप ऐसे एक फंक्शन है स्पेस वो यूज़ कर सकते हैं, जैसे सेलेक्ट स्पेस ऑफ फाइव। तो ये क्या करेगा दोस्तों, एक दो तीन चार पाँच, पाँच स्पेसेस, फाइव स्पेसेस आपको ये रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से दोस्तों बहुत सारे फंक्शंस हम लोगों ने अभी डिस्कस कर लिए हैं। और साथ साथ में मैं आपसे ये और बोलूँगा, इन फंक्शंस के अलावा भी और भी खूब सारे फंक्शंस हो सकते हैं जो कि टेक्स्ट और स्ट्रिंग के बेस पे है, लेकिन हमारे जो बुक में है वो ऑलमोस्ट दोस्तों इतनी ही थे, तो वो मैंने आपको सारे बता दिए हैं। इन केस दोस्तों अगर आपको इन फंक्शंस में कहीं कोई डाउट होता है तो दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और साथ में अगर आपको लगे कुछ पॉजिटिव कमेंट अगर आप देना चाहें तो दोस्तों जरूर दीजिएगा, और वीडियोस अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो लाइक जरूर कीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही देखते हैं, अगले वीडियो में दोस्तों फिर मैं आपके सामने एक टॉपिक लेकर के आने वाला हूं। वो टॉपिक आपके पास है ये, यानी कि न्यूमेरिक फंक्शंस। तो अगली क्लास में हम बात करेंगे यहाँ पर न्यूमेरिक फंक्शंस को लेकर के। बहुत सारे न्यूमेरिक फंक्शंस अपने पास हैं, उन सभी को हम लोग यहाँ एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। तो मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.